दोस्तों, आज आपके लिए बहुत अच्छी मैं एक सब्ज़ी की रेसिपी लेके आई हूँ, बेसन की सब्ज़ी, और बहुत ही ख़ास तरीके से बनाई जाती है, इसे बेसन का मीड़ा कहते हैं। और ये इतनी टेस्टी होती है ना, आप गट्टे खाते हैं ना तो गट्टे खाने भूल जाएंगे एक बार ये बना ली। क्या करना है, एक थाली चाहिए हमें, चौड़ी सी थाली लीजिए, उसमें डाल दीजिए एक कटोरी बेसन और इसे फैला दीजिए अच्छे से। अपने बेसन लिया है, अब क्या करना है, अभी इसको थोड़ा थोड़ा हमने मलना है, पानी का छींटा डालेंगे। उससे पहले थोड़ा नमक मिला लेते हैं, क्योंकि फीका खाना तो हमें अच्छा ही नहीं लगता ना। तो नमक मिलाइए बेसन में, अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर एक कटोरी में पानी लेकर अपने पास रख लीजिए। और पानी बड़ा एहतियात से आपको डालना है थोड़ा थोड़ा, तो जैसे हाथ से थोड़ा छींटा दीजिए एक चम्मच पानी का, इस तरीके से हाथ से मसलिए कि बेसन की जो है गुठलियाँ यानी लम्स बनने फॉर्म हो जाए। तो हमने वही दानेदार बेसन इसे बनाना है, ऐसे पानी का छींटा बार बार दे के, और इसे आपको अच्छे से देखिए हाथ से रगड़ेंगे तो बेसन जो है दानेदार होता जाएगा। तो बस अब थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा दीजिए। तो आपको ऐसा करने में चार से पाँच मिनट लगेंगे और साथ ही चार से पाँच चम्मच पानी लगेगा, इससे ज़्यादा नहीं। तो बस इसे हाथ से मलते जाइए, जब बिल्कुल बेसन जो सूखापन होता है वो चला जाए और सारे बेसन की जो है गुठलियाँ बन जाए, लेकिन वो थोड़ी अच्छी हो, मतलब दानेदार गुठलियाँ होनी चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए। तो बस इस तरीके से देखिए मैंने पानी अब और नहीं मिलाना है। और अब ये बिल्कुल जैसे कि हमें सब्ज़ी में ऐड करना है बेसन वैसे रेडी हो गया है। देखिए इस तरीके से कुछ बारीक दाने कुछ मोटे, बहुत मोटा ना बनाइए, इस तरीके से बनाकर रख लीजिए, एक तरफ रखते हैं। अब कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा तेल। आप सरसों के तेल में भी बना सकते हैं सब्ज़ी, देसी घी में भी बना सकते हैं, मैं रिफाइंड में बना रही हूँ। तेल को हल्का सा गर्म कीजिए और गर्मा गर्म तेल में इसे ऐड कर दीजिए। देखिए ठंडे में मत ऐड कीजिए, गर्म तेल में ऐड कीजिए। और इसे पाँच मिनट तक कम आंच पर हमने मीडियम से कम आंच तक इसे भूनना है। और जब आपको लगे ना बेसन भुन जाता है, बहुत अच्छी सी महक आ जाती है, रसोई भर जाती है खुशबू से, उतनी देर तक इसे भूनना है। तो बस कम आंच पर पाँच मिनट तक इसे भूनिए और फिर देखिए कितने अच्छे से करारा हो गया, बहुत बढ़िया करारा हो गया। इसे निकाल लीजिए प्लेट में और ये बहुत अच्छा खस्ता हो गया, क्रंची हो गया। आप इसे ऐसे भी खाना चाहें खा सकते हैं, स्वाद लग रहा है। तो इसे एक तरफ रखते हैं। अब हम इसका मसाला बनाएंगे और जो मसाला बनेगा ना वो भी बहुत आसान है बनाना और टेस्टी बहुत है। उसके लिए थोड़ा अदरक, छोटे दो प्याज लिए, थोड़ा लहसुन, हरी मिर्च लिए, उसमें चुटकी मेथी दाना, थोड़ा जीरा और सौंफ मिला रहे हैं। अब इन सब चीज़ों को हम पीस लेंगे। पीसने टाइम इसमें हम एक टमाटर भी डाल दें। एक टमाटर डालिए और सारी सामग्री जो मैंने अभी आपको दिखाई थी ऐड कर दीजिए। और मेथी दाना डालेंगे ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, थोड़ा सा डाल दीजिए, सौंफ भी डाल दीजिए, बहुत अच्छी खुशबू आती है ग्रेवी की। और इसे अच्छे से बारीक पीस लीजिए। अब चलिए अब हम तड़का लगाते हैं और अपनी सब्ज़ी पूरी फिनिश करते हैं। तो वही कढ़ाई लिया, उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, तेज़पत्ता, हींग, थोड़ी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, कसूरी मेथी और साथ ही डाल देंगे हमने जो मसाला पीसा। सभी चीज़ों को फटाफट डाल दीजिए ताकि जले ना। मिक्स कीजिए और इसमें डाल दीजिए हल्दी और नमक।
अब हमने क्या करना है, तड़के को बहुत अच्छे से भूनना है जब तक कि ये तड़का जो मसाला है हमारा तेल छोड़ दे और जो कच्चापन है प्याज का चला जाए। और इसमें मिलाएंगे पानी खूब सारा। पानी मिलाकर हमने देखिए ग्रेवी बनानी है और रसेदार सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो जितना रसा आपको चाहिए ये आपके ऊपर है, आप गाढ़ी बनाना चाहें सब्ज़ी गाढ़ी बना सकते हैं, सूखी सब्ज़ी की तरह भी खा सकते हैं या रसेदार भी बना सकते हैं। तो पानी मिला दीजिए, बॉयल दिलाइए, अच्छे से ग्रेवी को पकाइए। फिर हमने जो बेसन भून कर रखा है ऐड करते हैं। आप बेसन डालेंगे तो सब्ज़ी फिर से गाढ़ी होने लगेगी, तो आप इसमें पानी और मिलाना चाहें मिला दीजिए और अच्छे से बॉयल दिलाइए सब्ज़ी को। और इस सब्ज़ी को भी हमने अच्छे से बॉयल दिलाकर ढककर पकाना है पाँच मिनट के लिए, ताकि बेसन अच्छे से पक जाए। ये देखिए हमारी सब्ज़ी, आप जब पकाएंगे ना इतनी रसेदार रखेंगे तो खाने में राइस के साथ, रोटी के साथ मज़ा आएगा। मैं थोड़ी गाढ़ी बना रही हूँ क्योंकि मैं अभी अगर आपको बहुत पतली सब्ज़ी दिखाऊंगी तो रसे में जो है बेसन के दाने डूब जाएंगे और आप टेक्सचर समझ नहीं पाएंगे, इसलिए मैं थोड़ी गाढ़ी रख रही हूँ। नहीं तो आप इसे चाहे तो इस तरह से गाढ़ा बनाना चाहें गाढ़ा, नहीं तो आप थोड़ा रसेदार बना सकते हैं। पाँच मिनट अच्छे से पकाइए, सब्ज़ी पक जाए, इसमें गरम मसाला, हरा धनिया मिलाइए, मिक्स कीजिए और गर्मा गर्म सब्ज़ी को परोसिए। आप गट्टे खाने के शौकीन हैं तो मैं कहूँगी गट्टों से भी ज़्यादा खाने में स्वाद होती है, बनाने में उससे ज़्यादा आसान होती है और चावल रोटी के साथ खाने में तो मज़ा ही आ जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको इस सब्ज़ी की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और आपको और अच्छी लगी तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।